सुप्रभात बच्चों, हम अपनी वसंत भाग तीन कक्षा आठवीं हिंदी की पाठ्य पुस्तक में से पाठ पाँच कर रहे थे, जिसका शीर्षक है Chithiyon Ki Anuthi Duniya, अनूठी विचित्र मतलब। इसमें हमने पढ़ा, अब तक हमने इसमें पढ़ा था कि पत्रों की दुनिया बड़ी ही अजीबोगरीब अनोखी है। पत्रों का समाज में बहुत ही महत्व था। पत्र जो काम कर सकते हैं वे संचार के आधुनिकतम साधन मोबाइल, एसएमएस वह भी नहीं कर सकते। मानव की सभ्यता के विकास में इन पत्रों ने बड़ी ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पत्रों को अलग-अलग भाषा में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। विश्व डाक संघ ने 16 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोजित करने का सिलसिला सन 1972 से शुरू किया। जो हमारे देश के सैनिक होते हैं उन्हें तो इन पत्रों का बड़ी ही उत्सुकता से इंतज़ार रहता है। तमाम महान हस्तियों की सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं। महात्मा गांधी को दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया पता लिखे आ जाते थे। महात्मा गांधी जी अपने सब पत्रों का जवाब खुद लिखते थे। लिखते लिखते अगर उनका एक हाथ दर्द करने लग जाता तो वह दूसरे हाथ से लिखने में जुट जाते थे। इस तरह से हमने पृष्ठ 26 आधा किया था, आज हम यहाँ से करेंगे। इस प्रकार नेहरू और गांधी के लिखे गए रविंद्रनाथ टैगोर के पत्र भी बहुत प्रेरक हैं। महात्मा और कवि के नाम से महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच सन 1915 से 1941 के बीच के पत्राचार का संग्रह प्रकाशित हुआ है। ये लाइन जो है आपको सही गलत या खाली स्थान की फॉर्म में आ सकती है, इसे ध्यान से आपने पढ़ना और अपने दिमाग में रखना है। जिसमें बहुत से नए तथ्यों और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। पत्र व्यवहार की परंपरा भारत में बहुत पुरानी है। ये बात नोट करिए कि पत्र व्यवहार की जो परंपरा वो भारत में बहुत ही पुरानी है, पर इसका असली विकास आज़ादी के बाद ही हुआ है। है तो ये पुरानी, पर इसने ज़्यादा विकास जो है वो आज़ादी के बाद किया।
तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा गुडविल डाक विभाग की ही है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा गुडविल किस विभाग की है, तो इसके उत्तर में लिखोगे डाक विभाग की। इसकी एक खास वजह ये भी है कि ये लोगों को जोड़ने का काम करता है, घर घर तक इसकी पहुंच है। संचार के तमाम उन्नत साधनों के बाद भी चिट्ठी पत्रों की हैसियत बरकरार है। हैसियत मतलब दर्जा, कि आज संचार के तमाम उन्नत साधनों के बाद भी जो चिट्ठी पत्रों की हैसियत है, उसका जो दर्जा है वह भी बरकरार है, मतलब वह भी अभी तक बने हुए हैं। ये नहीं है कि मोबाइल या आधुनिक सुविधाएं आने से इनकी जो है वो दर्जा कम हो गया है। शहरी इलाकों में आलीशान हवेलियां हो या फिर झोपड़पट्टियों में रह रहे लोग, आलीशान शानदार, दुर्गम जंगलों से घिरे गांव हो या फिर बर्फबारी के बीच जी रहे पहाड़ों के लोग, समुद्र तट पर रह रहे मछुआरे हों या फिर रेगिस्तान की ढानियों में रह रहे लोग। ढानियों मतलब अस्थायी निवास, जिनका निवास जो है एक जगह पक्का नहीं होता। आज भी खतों का ही सबसे अधिक बेसब्री से इंतजार होता है। एक दो नहीं, करोड़ों लोग खतों और अन्य सेवाओं के लिए रोज भारतीय डाकघरों के दरवाजों तक पहुंचते हैं और इसकी बहुआयामी भूमिका नजर आ रही है। दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था से ही जलते हैं। गांवों या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुंचने वाला डाकिया देवदूत के रूप में देखा जाता है। इस तरह से चाहे वो शहरों की शानदार हवेलियां हो, चाहे झोपड़पट्टियों में झोंपड़ियों में रह रहे लोग, चाहे जंगलों से घिरे हुए जो छोटे छोटे गांव होते हैं वहाँ पर लोग, या जहाँ बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो, बर्फबारी होती है उन पहाड़ों पर रह रहे लोग हों, रेगिस्तान की ढानियों में रह रहे लोग हों, सबको खतों का बड़ी ही बेसब्री से इंतज़ार रहता है। आज कई घर जो घरों के चूल्हे जो है, मतलब घरों का गुजारा जो है वो मनी ऑर्डर से चलता है। मनी ऑर्डर होता है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर पैसे पहुंचाए जाते हैं डाक खाने के ज़रिए, तो डाकियों को वह भगवान का रूप मानते हैं।
इस तरह से आज हमारा ये पाठ पूरा हो जाता है। इस पाठ को आपने अच्छी तरह से ध्यान से पढ़ना है और इसके जो प्रश्न उत्तर हैं वो आपको स्नैप होमवर्क में डाल दिए जाएंगे। इसके साथ साथ बच्चों, जो भी मैं आपको टेस्ट लेती हूँ आपका, उसे अलग से जो आपने टेस्ट कॉपी बनाई है वहाँ पर करते चलिए और उस टेस्ट को दस नंबर का टेस्ट होता है, आपको सॉल्व जो है मटेरियल आपके पास ही है, वहाँ से आप चेक कर सकते हो और अपने नंबर खुद या फिर अपने माता पिता की मदद से उसे चेक करवा के उसको साथ साथ नंबर देते जाएं। जब लॉकडाउन खुलेगा उसके बाद आपके वो सारे नंबर, आपकी वो टेस्ट कॉपी मेरे द्वारा चेक की जाएगी। ओके, धन्यवाद बेटा।